में तो अभी जैसा लगता है नरेंद्र मोदी, लेकिन इनका भी भाव घटा है।
किनका भाव?
नरेंद्र मोदी का भाव घटा है। अजय ये हमको गाड़ी नहीं दिया, ना गाड़ी दिया, नहीं कुछ दिया, नहीं तेल दिया, हम बैठे रह गए।
हाँ, आपसे फोन नहीं किए, वो बात नहीं किए आपसे?
आए थे बात करने के लिए, हम कह दिए अजीत शर्मा के पास पैसा, तुमको भी पैसा खर्च करना पड़ेगा, हम भी लेंगे अब की बार, अगला बार नहीं दिया था।
हम्म। हम्म।
मुख्यमंत्री nitish kumar के लाडले विधायक ने दे दिया है चौंकाने वाला बयान, और ये बयान जो है वो इंडिया गठबंधन के लिए खुशी है तो इंडिया गठबंधन के लिए बेहद ही चिंताजनक। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Nitish Kumar के लाडले विधायक gopal mandal ने एक बार फिर से विवादित बयान दे दिया है। मंडल अक्सर अपने कारनामों और बातों के लिए चर्चाओं में रहते हैं। gopal mandal कुछ कुछ बातें ऐसे कह देते हैं जिसके बाद Bihar की राजनीतिक गलियारों में चर्चा का विषय बन जाते हैं। एक बार फिर से gopal mandal ने कुछ ऐसा ही कहा है। gopal mandal ने NDA की 40 सीटों को लेकर बड़ा दावा कर दिया है। भागलपुर में जदयू के बड़बोले नेता और विधायक gopal mandal ने मीडिया से बातचीत के दौरान दावा किया कि पीएम मोदी का प्रभाव पहले से कम हो गया है। उन्होंने कहा है कि इसकी वजह से NDA Bihar में सभी 40 सीटें नहीं जीत पाएगी। प्रधानमंत्री मोदी का प्रभाव कम हुआ है। NDA लगातार Bihar में 40 सीटों पर जीत का दावा कर रही है, लेकिन सच्चाई ये है कि NDA महज 30 से 32 सीटों पर ही सिमट कर रह जाएगी। भागलपुर में अपने Party के प्रत्याशी अजय मंडल को लेकर भी कुछ ऐसा ही कह दिया, जिसकी वजह से मौके पर मौजूदा लोग कुछ पल के लिए असहज हो गए। उन्होंने भागलपुर के जदयू प्रत्याशी अजय मंडल का जिक्र कर कहा कि इन्होंने ना ही मुझे गाड़ी दी है, ना ही तेल दिया है, हम खुद आए हैं। अब इनको पैसा देना होगा, इनको गाड़ी भी देनी होगी, तेल भी देना होगा। पिछले बार जो इन लोगों ने हमने नहीं दिया था, लेकिन इस बार हम ऐसा नहीं होने देंगे। लालू यादव के द्वारा मुस्लिम के आरक्षण देने की बात पर बयान किया गया, सवाल किया गया तो उन्होंने चुप्पी साध ली। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने मुस्लिम को आरक्षण देने की वकालत की, लेकिन इसके बावजूद जो है बाद में बयान को लेकर विवाद बढ़ गया तो इस पे वो सफाई देते हुए नजर आए। अपने बयान पर बढ़ते विवाद को लेकर लालू यादव ने सफाई देकर आरक्षण के आधार को धर्म नहीं बल्कि सामाजिक पिछड़ापन होता है। मंडल कमीशन हमने लागू करवाया, नरेंद्र मोदी कभी मंडल कमीशन और उसकी सिफारिश नहीं पढ़ी है। gopal mandal पहले भी विवादित बयान देते रहे, यहां तक कि अस्पताल में पिस्तौल लेकर जाने पर विवाद हुआ था। उन्होंने मीडिया वालों को अपशब्द भी कहा था। उसके बाद NDA के खिलाफ उनका बयान आया और अब gopal mandal ने भागलपुर में टिकट की आस लगाई थी, लेकिन उन्हें टिकट नहीं दिया गया और अब वो NDA पे एक बार फिर से हमलावर होते हुए नजर आ रहे हैं। और इस बार उन्होंने तो बड़ा दावा कर दिया, और दावा ऐसा कि Bihar इस बार 40 की 40 सीट जो है वो NDA नहीं जीतने वाली है, क्योंकि nitish kumar नहीं बल्कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो क्रेज है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो लहर है वो कम होती हुई नजर आ रही है और 30 से 32 सीटों पर NDA सिमट जाएगी। अब देखना होगा gopal mandal ने जो दावे किए हैं उस दावों में कितनी सच्चाई है, क्योंकि इसका रिजल्ट जो है वो 4 जून को आएगा। एक तरफ जहां gopal mandal ये आस लगाए हुए थे कि भागलपुर से जदयू की तरफ से टिकट उन्हें दिया जाएगा, लेकिन gopal mandal को ये टिकट नहीं दिया गया, उनके भाई को टिकट दे दिया गया। एक तरफ gopal mandal को टिकट नहीं मिलने के बाद जो है वो उनसे सवाल किया गया कि क्या वो चुनाव प्रचार में नजर आएंगे, तो उन्होंने साफ-साफ कहा था टिकट नहीं मिला कोई बात नहीं, पॉकेटवा में टिकट था लेकिन कोई लेकर चला गया, हम कहाँ ही कर सकते हैं, लेकिन हम चुनाव प्रचार करेंगे, हम nitish kumar जी के साथ हैं। और अब देखना होगा कि gopal mandal के इस बयान को लेकर इंडिया अलायंस की तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आती है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही।